हमारी ये वीडियो इससे पिछटी वीजियो की कंटिनीशन में है हम लोग इस वीडियो में डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना सीख रहे थे यहां पर एक कंपनी है जिसके तीन डिपार्टमेंट्स हैं तो कुछ इंफोर्मेशन जो र इस तेन डिपार्टमेंट की जिसां कि हम यहां सकते हैं यहां पी पर ट्रेसफेन...ओ परτι्फेंट्स हैं..द। तो हम लोग जो sundry expense है जैसे 16,000 तो नीचे हम लोग पढ़ेंगे यहां में बताया होगा कि किस पेस पर हमने यह तीनों डिपार्टमेंट को चार्ज करना है तो हम लोग यहां पर जतना काम कर चुके थे हम इसको पहले देख लेते हैं हम लोग यहां पर trading account बना चुके थे यह जो उपर वाला हिस्सा है trading profit and loss account का इसको हम trading account कहते हैं और इसमें हम देख सकते हैं कि gross profit हमें तीनों डिपार्टमेंट का नजर आ रहा है और इस gross profit को हम लोग यहां पर लिखते हैं carried down यानि हम लोग इसको नीचे carry करेंगे और यहां पर हमने लिखा है gross profit brought down यानि वो gross profit जो के trading account से लाया गया है तो इसको हम लोग यहां पर लिखेंगे 52,150 profit है department X का तो gross profit brought down ने हम 52,150 लिखेंगे इसके बाद हमारे पास है department Y इसका gross profit है 26,290 इसको हम लिख लेते हैं और इसके बाद हमारे पास है 25,860 gross profit आया था department Z का और अब हम लोग बाकी जो expenses रह गए हैं उनको हर department के हासी कितने होंगे calculate करते हैं और लिखते हैं तो पहले है salaries and wages तो हम लोग यहां पर जाते है salaries and wages का जो total expense है वो है 45,000 और salaries and wages से related to salaries and wages हमें यह बता गया है किस पहमने distribute करनी है यह expense किस तरह से charge करना है salaries and wages comprise as follows इस तरह से हमने इसको distribute करना है department X में अगर total जो है यह expense हमारा 45 होता है तो उसको 25 हिससे department X को जाएंगे और अगर total 45 है तो department Y को 12 हिससे जाएंगे और department Z को 8 हिससे जाएंगे तो अब हम देखते हैं कि हम लोग calculate किस तरह से करेंगे यहां पर हम लोग लिख लेते हैं कि departmental accounting हम लोग कर रहे हैं और इसके working notes अब हम लोग यहां पर बनाने जा रहे हैं हम लोग distribute करने जा रहे हैं कि salaries wages को हम लोगोंने किस तरह से distribute करना है तो पहले हम यह देख रहे हैं salaries and wages को हम देखने जा रहे हैं in salaries wages में हमने पहरे देखना है कि department X को कितनी salaries या wages जाएंगी department के लिए हम रिख लिख लेते हैं DEPT department और यह है department X total जो salaries and wages का expense है वो है हमारे पास 45,000 तो यह हम रिख लेते हैं रुपीस 45,000 है और इसको हमने तीनों department में distribute करना है 45,000 यहां हमने लिखा department X का पहले find करते हैं और X के लिए जो हम लोग के पास given है ratio जो दी गई है वो है 25 by 45 तो अगर हम लोग 45,000 को 25 से multiply करें और इसको फिर divide कर दें 45 पर तो यह हमारे पास आता है रुपीस 25,000 तो रुपीस 25,000 तो रुपीस 25,000 जो expense है यह department X में जाएगा salaries and wages का और इसको हम लोग पहले लिखते हैं department X में salaries and wages के सामने 25,000 यहां पर हम लोग आ जाते हैं salary and wages में हमने department X के नीचे 25,000 हम लोग देख चुके हैं कि total expense 45,000 है तो जितना हिस्सा department X में जा रहा है जितना चार्ज हम X को कर रहे हैं वो है 25,000 हमने इसको यहां पर लिख दिया बिलकुल इसी तरह हम department Y और department Z का भी find करेंगे जिस तरह हमने department X का find कि बिलकुल इसी तरह हमने department Y और department Z का भी find कर लिया और यहां रहा है 12,000 and 8,000 हम लोग इसको लिखते हैं department Y में और department Z में 12,000 आ रहा है डिपार्टमेंट Y में और डिपार्टमेंट Z में आ रहा है 8,000 हमने इसको यहां पर लिख दिया अब अगर हम लोग री चेक करना चाहें कि जो हमने डिस्ट्रिबिशन की है वो ठीक है या नहीं तो हम इसको किसा से चेक कर सकते हैं यहां जो यह तीनों पर दिस्ट्रिबिशन होने के बाद यह जो अमाउंट का टोटल है तीनों डिपार्टमेंट में अमाउंट भेजी है तो हम लोग यहां पर देखें तो 12,000 और 8,000 को जमा करें 20,000 और 20,000 तो 25,000 को जमा करें तो यह 45,000 बनता है इसका मतलब है हमने 45,000 को सही से तीनों डिप किया है हम लोग salaries and wages का जो expense है इसको तीनों डिपार्टमेंट को चार्ज कर चुके हैं अब हम आते हैं rent की तरफ रेंट है रूटल 13,800 और यहां पर हम लोग अगर देखें रेंट वेसे ज्यादा होता है लेकिन यहां अपनी understanding के लिए जो amounts है वो छोटी लिखी हुई है तो हमार मक्सल इस वक्ती समझना है किस तरह से different department को cost, charge, expense, charge हम करते हैं तो rent से related to information दी गई है वो यह हमारे पास है department Z paid rent to be 600 per month and other departments paid rent in proportion of area occupied as department X 2 5th, department Y 3 5th इसका मतलब है कि पहले हमने चेक करना है कि department Z, इस rent expense में department Z का rent expense कितना है और 600 रुपे पर मन्त है तो हम देखें कि department Z को हम कप से चला रहे हैं और यहां बर गिवन है department Z was established on 1st January 2019 और यह जिस date को हम बना रहे हैं trading profit and loss account वो date है 30 जून 2019 और department Z start हुआ है 1 January को while other departments two departments who are in operation since 1st July 2018 इसका मतलब है दो जो department Z के अरावा X and Y वो तो पिछले साल मतलब 1st July 2018 से 30 जून 2019 पूरा साल हमारे चलते रहे हैं departments हमारे रहे हैं बने हुए थे साल के शुरू से और department Z हमने establish किया है 1 January को तो इसका मतलब है 1 January से अगर हम 30 जून तक देखें तो यह time बनता है 6 महीने तो हर महीने का जो rent है वो है 600 तो department Z हमारे पास रहा है 6 महीने तो हम लोग इस तरह से calculate करेंगे करेंगे कि जब rent का expense हमने allocate करना है तो सबसे पहले हमने check करना है कि हमें बता दिया गया है अलग से कि department Z का rent कितना है तो वह हम लोग पहले calculate कर लेते हैं जैसे कहा है कि 600 है रूपीज 600 पर मन्त है और department Z का और इसके इलावा 600 पर मन्त है और कितने मन्त है यह है 6 months तो यहां पर हम लिख लेते हैं यह है 6 months हम लोग 6 को multiply करेंगे 600 से यह हमारे पास आएगा रूपीज 3600 अब हम देखते हैं कि total expense कितना है यह expense हमने लिखाया है department Z का हम लिख लेते हैं department Z और total हम अब देखते हैं कि rent का total expense कितना है और यह है 13,800 तो हम लोग यहां पर आते हैं 13,800 total expense है rent का और इसमें से जो Z department का है वो है 3600 तो हम देखते हैं अब जो बाकी रह किया है rent वो होगा department X और Y का वो उन दोनों में distribute होगा तो 13,800 में से हम let's करते हैं 3600 तो यह आ जाएगा rupees 10,200 इसको हम department X और department Y में allocate करेंगे तो यह है department X का 2 5th department Y का area के लिहाज से 3 5th total area का जितना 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 area तोनों इंडिया हुआ है उतना उतना rent उनने चार्ज किया जाएगा तो हम लोग यह calculate कर रहते हैं department X का आएगा 2 by 5 अगर total 5 है area तो इसमें से दो हिस्से department X के हैं इतना ही rent department X को जाएगा तो यह जो बाकी बाच किया है 10,200 यह हम लोग allocate करेंगे यह वाला expense department X को department Y को 10,200 हमने यहां लिखा 10,200 हमने यहां लिखा और अब हम लोग यह calculate करते हैं calculate करने के बाद हमाई बास आया है department X का expense 4,080, department Y का expense 6,120 और जो हमने department Z को चार्ज किया है वो है 3,600 और अगर हम इन तीनों अमाउंट को जमा करें तो इन तीनों अमाउंट को जमा करें तो इन तीनों अमाउंट को जमा करके हमारे पस आता है 13,800 तो इसको अब लिखते हैं इसको भी हम लोग यहां पर रेंट है और हम लोग यहां पर इसे लिख लेते हैं department X के बाद हमारे पास है department Y और इसका है 6,120 यहां ने हम पर लिख दिया और इसके बाद हमारे पास जो department Z का हमने गलकुलेट किया है वो है 3600 और इन तीनों का टोटल है 13,800 इसके बाद जो हमाया रह गया है वो सिंडरी expenses हैं इसके इला तो संडरी expenses को हमने allocate करना है यहां given है संडरी expenses को turnover की base पर हार department में जितनी sales हुई है जितना turnover है उसकी base पर हमने allocate करना है तो वह हम लोग इससे next video में इसी continuation में करेंगे और allocate करेंगे संडरी expenses को उसके बाद हम लोग यह अपना numerical complete करेंगे